Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने वाली हूँ पालक की दाल। तो अगर आपने इस तरह से कभी भी दाल बनाया है पालक की तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और किस तरह से आपने ये दाल बनाई है वो भी बताइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पालक की दाल बनाना। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है हाफ़ कप चना का दाल और हाफ़ कप मैंने यहाँ पे मटर का दाल लिया है। आप चाहे तो यहाँ पे हाफ़ कप मसूर दाल भी ले सकते हैं या फिर जो दाल आपको पसंद है या फिर जो दाल आपके पास अवेलेबल हो वो दाल यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इसमें चने का दाल का यूज़ करेंगे तो बहुत ही अच्छा लगता है ये। तो यहाँ पे मैंने दो तरह की दाल ली है, दोनों को मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इन्हें पानी से दो से तीन बार अच्छे से धो लें और धोने के बाद जो इसका एक्स्ट्रा पानी रहेगा वो हम निकाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने दाल को दो बार धो लिया है, अभी दाल यहाँ पे रेडी है। तो अभी दाल बनाने के लिए हमें पालक चाहिए, तो मैंने एक bunch यहाँ पे पालक लिया है। इसको कट करके एकदम बारीक कट कर लेना है और इसे धो लेना है। इसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है एक कप सोआ Shepu जो आप बोलते हैं या फिर जो भी आप इसे बोलते होंगे वो मैंने एक कप लिया है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप ये कितना यूज़ करते हैं, जितना आपको पसंद है उसके हिसाब से ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा यूज़ करने पे थोड़ा सा इसका जो स्मेल है वो आने लगता है। तो पालक और Shepu को मैंने यहाँ पे कुकर में डाल दिया है, सोवा जिसे आप बोलते हैं या फिर जो भी बोलते होंगे। और जो हमने दाल धोकर रखा था वो भी अभी इसमें डाल दिया है। तो अभी इसमें हम डालेंगे पानी। पानी पहले थोड़ा सा डालें, फिर उसको एक बार मिक्स कर लें। आप देख लें पानी कितना हो रहा है। उसके बाद जितना हमने यहाँ पे पालक और दाल एक बराबर है कुकर में, कुकर में जितना है उसी के बराबर हमें यहाँ पे पानी डालना है। ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है तो ये पतला हो जाएगा, या फिर अगर आपको थोड़ा सा पतला रखना है तो पानी उतना यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच Hing लिया है, एक चम्मच नमक लिया है। पानी यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने कितना यूज़ किया है, ज़्यादा पानी का यूज़ ना करें इसमें। तो अभी इसको हम मिक्स करके गैस पे रख देते हैं। गैस यहाँ पे ऑन कर देंगे, कुकर का ढक्कन लगा देंगे और इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे पाँच से छः सीटी आने तक पका लेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पे तेज़ नहीं रखना है, लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे हमें पकाना है पाँच से छः पाँच से छः सीटी आने तक। तो यहाँ पे मैंने इसे मीडियम फ्लेम पे ही छः सीटी आने तक पका लिया है। उसके बाद मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया था, पाँच मिनट के लिए रख देंगे। उसके बाद हम कुकर का ढक्कन खोलेंगे। तो थोड़ा आराम से खोलें, नहीं तो फिर एकदम पूरा भाप जो है वो उसका पूरा आपके फेस पे आने का डर रहेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दाल हमारी जो है वो अच्छे से पक गई है, मैश हो जा रहा है। अगर दाल यहाँ पे नहीं मैश हो रहा है तो आप एक या दो सीटी और लगा लें मीडियम फ्लेम पे ही। तो अभी हमारा यहाँ पे दाल रेडी है। तो अभी हम दाल के लिए तड़का लगा लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ज़्यादा पतला भी नहीं हुआ है और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं हुआ है। तो तड़का के लिए मैंने कढ़ाई में तीन से चार बड़े चम्मच तेल गरम कर लिया है। जब तेल गरम हो जाएगा तो 200 से 250 के ग्राम करीब यहाँ पे गोभी लेंगे। हमें गोभी को थोड़े से बड़े टुकड़े में कट करने हैं उसे हमें फ्राई कर लेना है। थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा तब आप इसे कढ़ाई में से निकाल दें। तो गोल्डन ब्राउन या फिर ब्राउन होने तक आप इन्हें फ्राई कर लें। तो गोभी को मैंने ऐसे ही बीच में, बीच बीच में चलाते हुए फ्राई कर लिया है, तो इसका कलर चेंज हो गया है गोभी का। तो अभी इसे हम कढ़ाई में से निकाल लेते हैं। और सेम पैन में यहाँ पे मैंने लिया है आधा छोटा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच यहाँ पे मेथी के दाने, एक चौथाई चम्मच Hing लेंगे, एक से दो तेज पत्ता लेंगे। सारी चीज़ों को तेल के साथ मिला लें और जीरा का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे प्याज। तो मैंने एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, चार से पाँच बारीक कटे हुए हरी मिर्च लिए हैं। मिर्ची आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, आपको कितना तीखा पसंद है उस हिसाब से मिर्ची का यूज़ करें। तो प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो गया है, थोड़ा सा ब्राउन हो गया है। तब इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट आप घर का यूज़ करेंगे तो बहुत ही अच्छा है, रेडीमेड यूज़ करेंगे तो थोड़ा सा उसका टेस्ट जो है वो अलग आ जाता है। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट यूज़ किया है। तो उसे हमें आधे से एक मिनट तक फ्राई कर लेना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के थोड़े से मोटे टुकड़े में कटे हुए आलू। आलू को प्याज के साथ और लहसुन के साथ मिक्स कर लें और तीन से चार मिनट तक ऐसे ही चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे हमें इन्हें फ्राई कर लेना है। पकाना नहीं है, बस तीन से चार मिनट तक आप फ्राई कर लें। तीन से चार मिनट के बाद जो हमने गोभी फ्राई करके रखा था वो इसमें डाल देंगे, उसको मिला लें और इसके बाद डालेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। टमाटर को अच्छे से मिला लें। तो टमाटर को हमें यहाँ पे पकाना नहीं है, तुरंत हमें सारे मसाले यहाँ पे ऐड कर देना है। तो मैंने लिया है एक चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने लिया है जीरा पाउडर, एक चम्मच लिया है प्याज और लहसुन का पाउडर जो रेडीमेड आता है। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने लिया है लाल मिर्च का पाउडर और नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से, क्योंकि नमक हमने पहले भी यूज़ किया है दाल बनाते टाइम पे, तो उस हिसाब से आप यहाँ पे नमक ले सकते हैं। सारी चीज़ों को मिला लें और मिलाने के बाद इसे हम लो मीडियम फ्लेम पे ही दो से तीन मिनट तक सब्जियों के साथ मसाले को जो है वो पका लेंगे। तो बीच बीच में चलाते रहिए ताकि मसाले जो हैं वो जले नहीं। तो यहाँ पे मैंने मसाले को दो से तीन मिनट तक चलाते हुए पका लिया है। तो अभी यहाँ पे मसाला हमारा रेडी है, तड़का रेडी है दाल के लिए। तो जो हमने दाल बना के रखा था पालक का, वो दाल अभी कढ़ाई में हम आधा डाल देंगे, पूरा दाल नहीं डालना है, बाद में फिर दिक्कत होगी वापस कुकर में डालने के लिए। तो यहाँ पे मैं आधा जो दाल था वो डाल दिया है। अभी इसको मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। हमें पकाना नहीं है, बस मसाले के साथ दाल को अच्छे से मिला लें और मिलाने के बाद कढ़ाई जो है वो गैस पर से उतार दें और जो कुकर में बचा हुआ दाल है वो आप वापस गैस पे रख दें। गैस का फ्लेम यहाँ पे लो ही रखें और जो हमने कढ़ाई में दाल फ्राई किया था, जो मिक्स करके रखे थे मसाले के साथ, वो अभी इसमें डाल देंगे। इसको अच्छे से अब मिला लें और मिलाने के बाद यहाँ पे आप टेस्ट कर लें, जो आपको मसाला कम लगे वो यहाँ पे आप डाल सकते हैं। पानी अगर आपको कम लगे, गाढ़ी लगे दाल, तो वो भी आप इसमें अभी डाल सकते हैं। और दाल बनाने के लिए सब्जियाँ, पालक दाल जो भी आपको डालना है वो आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आपको जितना पसंद हो उस हिसाब से सारी चीज़ें यहाँ पे डाल सकते हैं। कुकर का जो ढक्कन है वो लगा दें और इसे हमें तेज़ आंच पे एक सीटी आने तक पकाना है। तो गैस का फ्लेम यहाँ पे आप हाई पे रखें और एक सीटी आने के बाद गैस यहाँ पे बंद कर दें। ज़्यादा सीटी नहीं लगाना है, नहीं तो जो सारी सब्जियाँ हैं वो एकदम गल जाएंगी। तो उसमें हमें सब्जियों को गलाना नहीं है, बस एक सीटी आने तक आप इन्हें पका लें। तो यहाँ पे मैंने तेज़ आंच पे ही एक सीटी आने तक इसे पका लिया है। अभी गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और थोड़ी देर आप इसे गैस पे ही छोड़ दें ऐसे ही। उसके बाद आप कुकर का ढक्कन खोलें। तो यहाँ पे मैं पाँच मिनट के बाद कुकर का ढक्कन खोल रही हूँ। तो पहले थोड़ा सा जो सीटी है वो ऊपर कर लें, नहीं तो आपको पता ही है क्या होगा। तो अभी यहाँ पे हमारा दाल बन के रेडी है एकदम, और सारी चीज़ें इसमें बहुत ही अच्छे से पक गई हैं। और आप पालक की दाल कैसे बनाते हैं वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसके बाद डालेंगे हम इसमें बारीक कटे हुए धनिए के पत्ते, इसको मिला दें। और अगर आपने इस तरह से कभी पालक की दाल नहीं बनाई है, मतलब आलू गोभी सब मसाले डाल करके, तो आप एक बार इस तरह से पालक की दाल ज़रूर बनाएं, सबको बहुत ही पसंद आने वाली है। बहुत ही अच्छा ये दाल बनके तैयार होता है। तो अभी इन्हें सर्व कर लेते हैं। इसके बाद आप थोड़ा सा इसके ऊपर घी डाल दें, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। इसे आप चावल रोटी किसी के साथ भी गर्मा गर्म सर्व करें। तो आपको मेरी ये पालक दाल की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।